दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। काफ़ी कुछ आप मिस कर दिए। आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया, मार्केट कैसा ओपन हो सकता है, आपको कहाँ पे बाइंग करना चाहिए, कहाँ पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का लॉजिक क्या होगा, सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। तो देखिए, जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पर कॉल दिया था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना, काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट आपको देखने को मिला। उसके पीछे का लॉजिक क्या था, तो देखिए मैं हमेशा मार्केट में बोलता हूँ कि भाई मार्केट अगर ओपन होता है उससे दो तीन घंटे पहले आपकी तैयारी होना चाहिए कि भाई मार्केट कैसा ओपन हो सकता है और हमको क्या बाइंग करना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मार्केट एक अच्छी खासी तेज़ी में ओपन आपको देखने को मिला। पहले मार्केट में देखिए नीचे की साइड लेवल आपको देखने को मिला, जो कि अगर मैं बात कहूँ सैंतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये के आसपास का लेवल था, ये वाला लेवल आपको देखने को मिला। फिर उसके बाद देखिए मार्केट में एक लेवल हमको और देखने को मिला, जो कि देखिए अड़तीस हज़ार दो सौ के समथिंग, यानी अगर आप देखोगे तो नीचे के लेवल से बढ़िया तेज़ी देखने को मिली। और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे तीन सौ पॉइंटों के आसपास की तेज़ी आपको देखने को मिली। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि भाई तेज़ी के मार्केट में इस जगह पुट कैसे बाइंग करने के लिए मैंने आपको दिया, तो उसको जानने के लिए वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। अब यहाँ पर मैं जैसे कि मैंने आपको बताया है कि भाई मार्केट में ओपनिंग होने के बाद आपको पता होना चाहिए कि भाई मुझे क्या करना है। तो यहाँ पे हमने देखिए पहले भी बात किया था, जो मैंने कल वीडियो पब्लिश किया था उसमें भी मैंने आपसे बताया था कि मार्केट में जो एक रजिस्टेंस हमको देखने को मिलता है वो अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास का देखने को मिलता है। और इस जगह अगर आप देखोगे तो इस वाले लेवल पे भी आपको देखने को मिलेगा कि ये देखिए पहले इसका वैल्यू क्या था, पहले इसका वैल्यू देखिए सपोर्ट का आपको देखने को मिलता था। क्या वैल्यू दिखाई देता था? सपोर्ट का वैल्यू। लेकिन अब की बार इसमें जो वैल्यू क्या दिखाई दे रहा है आपको, रजिस्टेंस का वैल्यू, यानी जो पहले सपोर्ट था वो इसका अब क्या दिखाई दे रहा है, रजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। ठीक है, इस जगह तो वे देखिए नंबरिंग आपकी एक ही है, नंबरिंग में कोई चेंज नहीं हुआ, अड़तीस हज़ार दो सौ का नंबरिंग है। और मैंने आपको बोला भी था कि भाई अड़तीस हज़ार दो सौ के ऊपर बाजार जाता है, क्लोजिंग देता है तो हम वहाँ पर सीई बाइंग करने के लिए तैयार है। लेकिन अगर बाज़ार ऊपर जाता है और क्लोजिंग नहीं देता है तो हम बिल्कुल सीई बाइंग नहीं करेंगे। देखिए मार्केट में दो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो कि मार्केट में अगर आप बाइंग करने आए हो तो आपको एसएल जो आपका स्टॉप लॉस है वो आपको पता होना चाहिए कि भाई आपका एसएल कितना है। इस जगह आपका 20 पॉइंट का है या आपका 25 पॉइंट का है या आपका 200 पॉइंट का है, एसएल आपको पता होना चाहिए। अगर आपका 200 पॉइंट का एसएल है तो वहाँ पे फिर आपको लॉस भी बड़ा देखने को मिलेगा। ठीक है, दूसरा आपको जो पता होना चाहिए मार्केट के अंदर कि मैं सीई बाइंग करने के लिए तैयार हूँ या इस जगह पीई बाइंग करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, आपको जो पता होना चाहिए पहले से।
क्योंकि मार्केट में अगर आप देखिए कहीं पे भी कुछ भी बाइंग करोगे तो वहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, वहाँ पे आपको लॉस देखने को मिलेगा। अब आप सोचिए कि काफ़ी लोगों ने इस जगह अड़तीस हज़ार दो सौ पे सी ई बाइंग किया होगा, काफ़ी लोगों ने किया होगा, क्योंकि मार्केट में 300 पॉइंट की रैली भाई, 300 पॉइंट में अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी रैली। अब इतनी बड़ी तेज़ी को देख के ए, कौन मार्केट में इग्नोर करेगा कि भाई सीई बाइंग नहीं करना चाहिए, लेकिन तैयारी पहले से होना चाहिए। वहाँ से अगर आप देखोगे तो अड़तीस हज़ार दो सौ से इसमें अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड जो इसका लो आपको दिखाई दे रहा है, देखिए काफ़ी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो सैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का इसने लो मारा, यानी अगर मैं बात करूँ तो 400 पॉइंट के आसपास देखिए इसमें लो आपको देखने को मिला। अब देखिए सबसे बड़ा खेल इस जगह चालू होता है कि मार्केट में जब इसने जे वाला लो मारा, इस जगह सैंतीस हज़ार आठ सौ का लो मारा, तो इसने एक रेंज बनाया उस जगह सैंतीस आठ सौ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कि ये इसके अंदर एक रेंज बनते हुए दिखाई दी। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इस जगह देखोगे तो ये अब अड़तीस हज़ार के ऊपर जाने में कहीं ना कहीं इसको दिक्कत आ रहा है, बैंक निफ्टी को इसके ऊपर जाने में कहीं ना कहीं दिक्कत आ रहा है कि भाई इतने आसानी से जा नहीं रहा है इसके ऊपर। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, इतने आसानी से जा नहीं रहा है। और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड इसमें एक सपोर्ट भी दिखाई दे रहा है कि भाई मार्केट अब इस लेवल को तोड़ नहीं रहा है। तो अब इसमें देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको कि भाई ऊपर से रेंज से और नीचे की रेंज, यानी अगर मैं बात करूँ तो 200 पॉइंटों की इसमें रेंज आपको दिखाई दे रही है। देखिए लॉजिक के साथ मैं बात कर रहा हूँ, बिना लॉजिक के मैं बात ही नहीं करता, ठीक है। तो इसमें आपको क्या दिखाई दे रही है, 200 पॉइंटों की रेंज आपको दिखाई दे रही है। इससे पहले देखिए वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। आपके मन में जो भी सवाल है मुझे कमेंट में कीजिए। काफ़ी अच्छा लगता है कि आपके सवाल आते हैं, आपके लाइक आते हैं, काफ़ी दिल से काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि भाई इस जगह आपका 200 पॉइंटों की रेंज आपको दिखाई दे रही है। अगली जो गिरावट आएगी वो आप ये समझ लीजिए कि भाई सैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे ही आएगी, उससे पहले गिरावट नहीं आ सकती। हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अड़तीस हज़ार पाँच सौ का जो मैंने आपको पीई बाइंग करने के लिए राय दिया था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिला। जो चार्ट मैंने आपको पोस्ट किए थे, काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको देखने को मिली और ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको देखने को मिला। और जो प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर आपको हमारे प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए और ज्वाइन हो जाइए हमारे ऑनलाइन क्लास में और पेड ग्रुप में। अब मैंने आप सभी के सामने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया। अच्छा, आप अगर मेरे टेलीग्राम चैनल पे हो तो वहाँ पे मैं जो डेली आपको चार्ट पब्लिश करता हूँ, वहाँ पे आपने नोटिस किया होगा कि एक मैंने आपको थ्री आवर्स का चार्ट दिया था और दूसरा जो चार्ट दिया था वो फाइव मिनट का था। तो आप देखो कितना डिफरेंस था। तो थ्री आवर्स से चार्ट पे हमने देखा कि भाई ट्रेंड क्या है मार्केट का, और फाइव मिनट के चार्ट पे हमने देखा है कि मार्केट में ट्रेडिंग कैसे करना है, ठीक है। तो हर चार्ट का एक महत्व होता है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ चार्ट को देखना सीखिए। अब यहाँ पे देखिए ये अभी मैंने इस जगह मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपको देखिए, ये देखना काफ़ी ज़रूरी है आपको, क्योंकि हम कंटिन्यू इस पर काम कर रहे हैं और कंटिन्यू इससे अच्छा प्रॉफिट बनना है। देखिए यहाँ से अगर आप देखोगे तो मार्केट देखिए यहाँ से गिरना चालू हुआ था चालीस हज़ार के आसपास का, और ये हमने ट्रेंड लाइन जब ओपन किया था। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फिर से देखिए इसने इस जगह रजिस्टेंस लिया, इस जगह देखोगे तो इस जगह भी देखिए रजिस्टेंस लेते हुए दिखाई दिया, लेकिन इसका जो देखिए वैल्यू चेंज हुआ था वो इस लेवल से हुआ था, इस लेवल से इसका वैल्यू चेंज हुआ था जो कि कहीं अड़तीस हज़ार आठ सौ से लेके नीचे की साइड अड़तीस हज़ार पाँच सौ का। इस जगह वैल्यू क्यों चेंज हुआ? क्योंकि मार्केट ने देखिए इस जगह गैप अप ओपन दिया था और ये ट्रेंड लाइन जो आपका दिखाई दे रहा है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट निकल चुका था, देखिए निकल चुका था इस ट्रेंड लाइन के ऊपर। लेकिन इस जगह भी मैंने जो आपको बाइंग करने के लिए राय दी थी वो मैंने पीई बाइंग करने के राय, राय दी थी, क्योंकि मार्केट देखिए निकला जरूर था लेकिन वहाँ पे क्लोजिंग नहीं दी थी। मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई आपको एक चीज़ हमेशा देखना, मार्केट आपका ओपन नीचे हुआ है लेकिन जो क्लोजिंग है ना उसका महत्व ज़्यादा है, क्लोजिंग का महत्व ज़्यादा है। मैं देखिए आपने ट्रेडिंग किया, ठीक है, आपको इस जगह पाँच हज़ार का प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, क्या वो प्रॉफिट आप पाँच हज़ार का ले जा पा रहे हो? देखिए प्रॉफिट दिखाई दे रहा है और आप ले जा पा रहे हो, दोनों में अलग अलग चीज़ है। प्रॉफिट सबको दिखता है लेकिन काफ़ी लोग ले ही नहीं जा पाते, उनको क्या एंड पे क्या दिखाई देता है, काफ़ी लोगों को इस जगह लॉस दिखाई देता है। तो प्रॉफिट ले जाने में और दिखने में काफ़ी अंतर है, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ क्लोजिंग हो जाने दीजिए। वहाँ से अगर आप देखो तो एक बड़ी गिरावट देखने को मिली, फिर उसके बाद देखिए मार्केट में एक और देखिए यहाँ पे आपको ट्रेंड मैंने आपको बना के दिखाया था, इस जगह टेम्परेली मैंने आपको दिखाया था, लेकिन काफ़ी अच्छा काम किया। अब यहाँ पे देखिए चीज़ों को समझो, ठीक है, इस जगह कि अब मार्केट में क्या हुआ, इस जगह कि मार्केट देखिए कंटिन्यू गिरा, लेकिन ये पंद्रह तारीख, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, अब जो आपका मार्केट ओपन होगा वो बाईस तारीख को होगा, यानी इन दिनों में, यानी अगर मैं बात करूं तो इन दिनों में देखिए मार्केट ने इस जगह ट्रेंड चेंज किया है, है तो गिरने का, लेकिन गिरने का ट्रेंड अलग तरीके का है। इस जगह अगर आप देखोगे तो मार्केट ऐसा नहीं गिर रहा, ठीक है। मार्केट में कुछ समय के लिए देखिए यहाँ पे सप्लाई आपको देखने को मिलती है नीचे के लेवल से, फिर एक गिरावट आती है, फिर सप्लाई आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, फिर उसके बाद फिर गिरावट आती है, फिर सप्लाई आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, फिर उसके बाद गिरावट आती है, और फिर से अभी आप देखोगे तो एक सप्लाई आपको देखने को मिल रही है इस जगह। तो हम क्या करेंगे भाई, हम सिंपल सा काम करेंगे कि अगर मार्केट देखिए सप्लाई तो आपको दिखाई दे रही है भाई, ऊपर कोई ना कोई तो है इस जगह जो सेलिंग करने के लिए तैयार है मार्केट के अंदर, कोई ना कोई तो है वही जो सेलिंग कर रहा है मार्केट में। तो हम सिंपल सा क्या काम करेंगे कि अगर ये सैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे जाता है, यानी वन आवर्स के चार्ट पे। इस कैंडल में देखिए ये सैंतीस हज़ार आठ सौ के वन आवर्स के चार्ट में आपकी ओपनिंग कहीं पर भी हो, लेकिन क्लोजिंग अगर आपका इसके नीचे जाता है तो ये आपका बेरिश पॉइंट हो जाएगा, फिर यहाँ से आपको गिरावट देखना चालू हो जाएगी। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इस जगह पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। फिर हमारे जो टारगेट होंगे वो सैंतीस हज़ार सात सौ के पहले टारगेट, सैंतीस हज़ार छः सौ का दूसरा टारगेट और सैंतीस हज़ार पाँच सौ का तीसरा टारगेट हमको देखने को इस जगह देखने को मिलेगा। यानी अगर हम बात करें तो 300 पॉइंटों के टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं। देखिए अभी तक जो हमने बात की है वो इस जगह देखिए पीई की बात की है, लेकिन अब सवाल आता है कि भाई इस जगह सीई कहाँ पे बाइंग करना चाहिए, सीई बाइंग करने का क्या लॉजिक होना चाहिए। तो देखिए जिन लोगों ने वीडियो को बिल्कुल पूरा देखा है वो इस लॉजिक को समझ सकते हैं। अगर वीडियो को पूरा नहीं देखा तो वीडियो को पूरा देखिए, फिर इस लॉजिक के ऊपर काम कीजिए। देखिए क्या होगा कि अगर मैं बात करूं तो इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार के ऊपर अगर बाज़ार निकलता है, मैंने क्या बोला, अड़तीस हज़ार के ऊपर अगर बाज़ार निकलता है, निकलने का भी एक इसके अंदर एक, एक वो होना चाहिए कि पहले कंसुलेट हो कुछ समय, देखिए समय बिताना चाहिए मार्केट, समय बिताने के बाद फिर इसमें एक ब्रेकआउट आना चाहिए जो कि कहीं ना कहीं वन आवर्स के चार्ट पे ब्रेकआउट अगर आता है तो यहाँ पे क्या होगा कि भाई एक जो कैंडल बनी है उस कैंडल में ओपनिंग तो नीचे होती है लेकिन क्लोजिंग आपके ऊपर की साइड, और क्लोजिंग जो होती है वो अड़तीस हज़ार के ऊपर ओपन होती है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक अच्छा टारगेट हमको अचीव हो सकता है जो कि सबसे पहला टारगेट होगा अड़तीस हज़ार दो सौ। अड़तीस हज़ार दो सौ का ही टारगेट मैंने क्यों बोला, सबके अंदर सवाल आ सकता है, क्योंकि ये सप्लाई जोन है। अगर यहाँ तक बाजार आता है तो आप यहाँ पे पहला प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। दूसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा अड़तीस हज़ार तीन सौ का, इस जगह अड़तीस हज़ार तीन सौ का आपका दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा। और तीसरा जो टारगेट होगा और एंड का जो टारगेट होगा वो अड़तीस हज़ार चार सौ का होगा। ठीक है, ये हमारा फुल प्रॉफिट बुकिंग करने का टारगेट होगा, यानी हम इस जगह तक मार्केट को जाते हुए देख सकते हैं। अगर मार्केट इस लेवल को पार करता है और जो तरीका मैंने आपको बताया उस तरीके से पार करता है तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। मैंने पीई का लॉजिक आपको बता दिया, मार्केट का लॉजिक आपको बता दिया। तो अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो आपको लॉजिक समझ में आया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।